ओम सूर्याय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब channel पर। आज सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण सूर्य ग्रहण का समय क्या रहेगा, कौन सी राशि को यह सबसे ज्यादा प्रभावित करेगा, यह जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण है और यह सूर्य ग्रहण काफी बड़ा भी है। इस सूर्य ग्रहण का प्रभाव बहुत ज्यादा रहने वाला है और एक राशि को यह बहुत ही ज्यादा प्रभावित करेगा। इस दिन shaniamavsya भी आज, तो आज शनिदेव की आराधना भी करें और साथ ही पितरों का पूजन करें। इस ग्रहण का प्रभाव आठ राशि वालों के लिए बेहद ही प्रभावशाली रहेगा, जबकि चार राशि वालों को काफी प्रभावित भी करेगा। आठ राशि वालों को अच्छा प्रभाव देगा और चार राशि वालों के लिए यह शुभ नहीं है। यह ग्रहण वृश्चिक राशि में पड़ने जा रहा है, इसलिए वृश्चिक राशि वालों को विशेष सावधानी रखनी होगी। साथ ही वृषभ राशि, तुला और मकर राशि, ये चार राशि वालों को विशेष सावधानी रखनी होगी। आज शाम के समय शनिदेव की आराधना करें, शनिदेव का तेल से अभिषेक करें। साथ ही शनिदेव के सामने दीपक जलाएं, सरसों के तेल का, पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं, पितरों के नाम से पूजन भी करें। आज के दिन जो व्यक्ति पितरों के नाम से पूजन करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आज के दिन घर के दरवाजे पर भी दीपक जलाना चाहिए, पितरों के फोटो के सामने भी दीपक जलाना चाहिए। गर्भवती महिलाएं विशेष सावधानी रखें, ग्यारह बजे से पहले ही सारा काम कर लें। हालांकि इसका प्रभाव भारत के ऊपर नहीं रहेगा, लेकिन गर्भवती महिलाओं को फिर भी ध्यान रखना चाहिए। यह ग्रहण काफी लंबा ग्रहण है। ग्यारह बजे से लेकर के ग्यारह बजे से लेकर के तीन बजे तक का यह ग्रहण बहुत बड़ा ग्रहण है, इसलिए विशेष सावधानी भी रखनी है। ग्रहण से पूर्व में आप भगवान के पर्दे बंद कर दें, साथ ही तुलसी के पत्ते अपने सभी सामान में डाल दें और जब ग्रहण चल रहा हो तो उस समय भगवान के मंत्रों का जाप करें, जिससे ग्रहण का प्रभाव गर्भवती महिलाओं पर नहीं रहेगा। हालांकि भारत के अंदर इसका विचार कम रहेगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान जरूर रखें। यह ग्रहण काफी राशियों के लिए तो बहुत ही शुभ है, लेकिन जो चार राशि मैंने बताई है वह ध्यान रखें। जब ग्रहण समाप्त हो जाए तब आप दान पुण्य करें, सूर्य से संबंधित दान करें। शाम के समय पीपल के नीचे दीपक जला करके सात परिक्रमा करके आए। घर के मेन दरवाजे पर दीपक जलाएं, हनुमान जी के सामने दीपक जलाएं, उसमें दो लौंग डाल दें। ग्यारह बजे से लेकर के तीन सात तक यह ग्रहण रहेगा, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा ग्रहण है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाल वस्तु का दान करें।